हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Targetpur में। आज 10 अगस्त है और झारखंड का जो नियोजन नीति है यानी कि परीक्षा संचालन नियमावली जो बनी है, आज सुनवाई है हाई कोर्ट में। तो ऐसे में उम्मीद है कि आज अंतिम सुनवाई होगा, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता है क्योंकि जब पिछला सुनवाई हुआ था तो सरकार के तरफ से जो वकील थे मुकुल रस्तोगी जी, उन्होंने साफ-साफ कहा कि मुझे कुछ और समय चाहिए। तो ऐसे में कोर्ट ने 10 अगस्त तक समय दिया और आज इसका सुनवाई होने वाला है। तो इसी खबर को लेकर प्रभात खबर ने एक छोटा सा लेख छापा है, चलिए देखते हैं क्या है उसमें लिखा हुआ। यदि आप इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें। देखिए, परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली पर सुनवाई आज। देखिए इसमें क्या है, जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर 10 अगस्त को सुनवाई होगी। यहाँ पर देखिए लिखा है जेएसएससी स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021। केवल इसमें स्नातक स्तरीय नहीं, जितना भी है मेट्रिक लेवल पर, इंटर लेवल पर, आ तो कोई अन्य वैकेंसी भी झारखंड में निकल रही है जेएसएससी की तरफ से, उन सभी वैकेंसी में ये जो नियमावली है लागू है। देखिए आगे क्या है, यह मामला chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। पिछली सुनवाई के दौरान देखिए पिछली सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से पक्ष रख रहे सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता मुकुल रस्तोगी ने समय देने का आग्रह किया था। खंडपीठ ने श्री रस्तोगी के आग्रह को स्वीकार करते हुए 10 अगस्त की तिथि निर्धारित की थी। देखिए, स्वीकार करते हुए 10 अगस्त को सुनवाई के लिए फाइनल तिथि निर्धारित की थी। कहा था कि उस दिन किसी भी पक्ष को समय नहीं दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर जो चीफ जस्टिस है उन्होंने क्या कहा था कि उस दिन किसी भी पक्ष को समय नहीं दिया जाएगा। उल्लेखनीय है कि प्रार्थी रमेश हांसदा, विकास कुमार चौबे, अभि अभिषेक कुमार दुबे, रश्मि कुमारी व अन्य की ओर से अलग अलग याचिका दायर कर चुनौती दी गई है। 10 अगस्त 2021 को राज्य सरकार ने यह संशोधित नियमावली लागू की। इस नियमावली के तहत पहली बार फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी में साइंटिफिक असिस्टेंट प्रतियोगिता परीक्षा ली गई। हाईकोर्ट के दबाव पर आयोग ने सारी प्रक्रिया लगभग तीन साढ़े तीन माह के अंदर पूरी कर ली। चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति भी हो चुकी है। इसके अलावा आयोग द्वारा कई प्रतियोगी परीक्षाओं के आयोजन के लिए अभ्यर्थियों से आवेदन भी लिया गया है। कई परीक्षाओं के लिए आवेदन आमंत्रित किया जाना है। देखिए, एक बात आप सभी को स्पष्ट रूप से कह दे रहे हैं, आप JSSC CGL का तैयारी कर रहे हैं, एक्साइज का कर रहे हैं, LDC का कर रहे हैं, कोई भी वैकेंसी का कर रहे हैं, आप तैयारी करते रहिए। बीच में जो आप लोग देखें जेई का प्रश्न पत्र वायरल हो गया था, उसी के चलते अभी एग्जाम डिले हो गया।
जो एजेंसी जेएसएससी ने हायर किया था एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए, वो एजेंसी अब चेंज हो रही है। जेएसएससी चाह रही है कि सभी एग्जाम ऑनलाइन मोड में आयोजन हो ताकि परीक्षा में जो पारदर्शिता है, ट्रांसपेरेंसी है, वो बना रहे। इसलिए थोड़ा बहुत अभी लेट हो रहा है, तो आप लोग इस चक्कर में नहीं रहिएगा कि परीक्षा संचालन नियमावली अभी हाई कोर्ट में क्या फैसला होगा नहीं होगा। सरकार को इस पर कोई ध्यान नहीं है, सरकार बस एग्जाम लेगी और नियुक्ति भी करवा देगी, बाकी जो होगा सुप्रीम कोर्ट से होते रहेगा। एक बार नियुक्त हो जाने के बाद बहुत मुश्किल से ही सुप्रीम कोर्ट हो या तो हाई कोर्ट उसे हटाती है। तो आप लोग जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, प्रिपरेशन जारी रखें, क्योंकि एग्जाम कभी भी हो सकता है। भले एक से दो महीना भी लेट है, लेकिन जितना लेट हो रहा है उतना कट ऑफ हाई जाएगा, ये भी ध्यान रखिएगा। जितना लेट होगा उतना ही कट ऑफ हाई जाएगा और उतना ही आपको मेहनत भी करना होगा। इसलिए जो समय बचा है आप सभी इधर उधर समय को व्यर्थ न करें और पूरा ध्यान स्टडी पर लगाएं। और साथ ही यदि आप लोग JSSC CGL में खोरठा भाषा लिए हैं तो खोरठा भाषा का जो टेस्ट सीरीज है टारगेटपुर एप्लीकेशन में ज्वाइन कर सकते हैं। पेपर थ्री का भी टेस्ट सीरीज उसमें है, आप लोग टेस्ट लगातार लगाते रहें और अपना जो प्रिपरेशन है उसे जारी रखें। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.